अस्सलाम वालेकुम वीवर, क्या हाल है? खैर है? उम्मीद है कि आप खुश होंगे। तो जैसे कि ये आप लोग देख रहे होंगे, एक MPPT charge controller के परचेज़ कराए मैंने। तो जैसे कि ये आप लोग देख रहे होंगे 80 एम्पेयर का MPPT charge controller. तो दिखाने का मकसद ये है कि आप लोगों को ये दिखा रहा हूँ। तो ये आज का वीडियो MPPT के हवाले से है। जैसे कि आप लोग ये देख रहे होंगे कि ये MPPT charge controller है। तो ये इसकी एक साल वारंटी है और ये मैं अगर बोले तो बॉक्स में आप लोगों को दिखा दूँ तो ये आप लोग बॉक्स देखते होंगे। ये आप लोग बॉक्स जो है ना आप लोग देख रहे होंगे। तो ये मैंने बॉक्स आप लोगों को दिखा दिया। बाकी ये है बारह चौबीस छत्तीस अस्सी एम्पेयर का MPPT है। तो ये आप देख रहे होंगे अस्सी एम्पेयर का MPPT charge controller. तो दिखाने का मकसद ये है कि जिस भाइयों को पता नहीं है तो ये अभी MPPT charge controller Sinko का है। तो ये आज का वीडियो में आप लोगों को सिर्फ दिखाना चाह रहा था कि ये MPPT charge controller 12, 24 और 36 48 वोल्ट में ये काम करता है। तो भाई लोग आप लोगों को पता है कि जैसे कि ये सोलर चार्ज कंट्रोलर है 80 एम्पेयर का। तो इसको हम जो है ना अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। जैसे कि मैं अभी इसको बाहर निकालूंगा। तो दोस्तों इसमें एक वारंटी कार्ड मिल रहा है हमारे को। तो इसको हम खोल के देखते हैं कि इसमें अंदर क्या हमारे को मिलता है। तो ये है हमारे पास वारंटी कार्ड। ये इसमें जो है ना पूरी डिटेल लिखी हुई है। आप लोगों को पता है कि ये MPPT charge controller की मैंने अनबॉक्सिंग करी हुई है। तो ये आप लोगों को दिखा रहा था, ये आप लोगों ने देख लिया है। इसको मैं फिर भी जूम करके देखता हूँ।
ये मैंने आप लोगों को दिखा दिया। बाकी इसमें देखते हैं कि इसमें क्या है। अच्छा हाँ, इसमें है मैनुअल बुक जो है, तो इसमें मैनुअल बुक नज़र आता है हमारे को कि इसमें आप कितने पैनल लगाते हो, कितने पैनल के हवाले से वोल्टेज हम दे सकते हैं इसमें। जैसे कि ये हमारे पास ये डीसी बाईस वोल्ट, ये बारह वोल्ट के हैं, और इसके अलावा डीसी चवालीस वोल्ट, ये जैसे कि आप लोगों को नज़र आ रहा है, ये मैं जूम करके दिखा रहा था, ये ये देख सकते हैं आप चवालीस वोल्ट ये है, चौबीस वोल्ट की, ये देखो ये चौबीस वोल्ट की सेटिंग है। बाकी बाकी जैसे कि ये मैनुअल बुक तो ऐसे ही होता है, तो ये भी बड़ी काम की चीज़ है, इसमें बंदा सेटिंग देख के बंदा सेटिंग करता है। तो ये है मैनुअल बुक है, ये इसकी पूरी डिटेल, ये इसकी पूरी डिटेल नज़र आ रही होंगी आप लोगों को। तो चलो इसको हम जो है ना इस थैली में डालते हैं, बाकी हम जो है ना इसको ओवरऑल जो है ना इसको चेक करते हैं। जी तो दोस्तों अभी इसमें से हम charge controller बाहर निकाल रहे हैं। तो ये एक हमारा charge controller बाहर आ गया है, इसको मैं थैली से बाहर निकालूं। जी तो दोस्तों जैसे कि ये मैंने थैली से बाहर निकाल दिया है, तो अभी आप देख रहे होंगे कि जैसे कि ये MPPT charge controller आप लोगों को नज़र आ रहा है। ये मैंने पूरा इसको डिस्प्ले किया हुआ है। तो दिखाने का मकसद ही ये होता है कि आप दोस्तों को पता होना चाहिए कि MPPT charge controller. तो ये आज का रिव्यू था। बाकी हम जो है ना आप लोगों को इसको ऑन करके भी आप लोगों को दिखाएंगे। हम जो है ना इसको ऑन करके भी आप लोगों को दिखाएंगे कि जैसे कि ये किस तरीके से ऑन होता है, क्या है क्या नहीं है। तो ये ये डेटा शीट है इसकी।
ये इसकी डेटा शीट है। तो जैसे कि ये आप लोग देख रहे होंगे इसकी डेटा शीट, ये मैंने और जूम कर दिया है और ये थोड़ा सा वज़नी है। ये इसका फ़ैन है, ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ये इसका फ़ैन है। बाकी ये है नीचे का प्रोग्राम, जैसे कि ये सोलर है, बैटरी है और केले के। तो आप लोगों को ये सारा कुछ दिखा दिया। तो आप लोगों से मेरी एक ही रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को लाइक करो और सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।